आईपेल 2024 से बाहर हुआ है इस्टार खिलारी चैनले सुपर किंग्स को लगा तगड़ा जटका वंडे वर्ल्ड कप 2023 खत्म हो चुका है और अब आईपेल के आगामी सीजन को लेकर चर्चा जोरो सोरो से चल रही है जहां आईपेल के आने वाले सीजन की आउक्सन से पहले रेटेन और रिलीज को लेकर खबरें आ रही है इसी भी चैनले सुपर किंग्स के लिए गुरुवार 23 नॉंबर को एक बुड़ी खबर आ रही है चैने ने अपने ओफिसियल रिलीज जारी करते हुई स्टार खिलाडी को बाहर होने की जानकारी थी बताया जा रहे कि इंगलेंड टीम के टेस्ट कप्तान बैंस्टोक वर्कलोर्ड और फिटनेस के चलते बाहर हुए पिछले कुछ दिनों में खबरें आ रहे थी कि 32 वर्षे बैंस्टोक गुटनोक का ओप्रेशन करवाईंगा अब उनकी नजरे इंडिया वर्सेस इंगलेंड के बीच आईपेल से पहले होने वाले 5 मैचों की टेस्ट सीरीज पर होगा इसी करण साइथ बैंस्टोक आईपेल 24 को मिस करने का फैसला लिया है बैंस्टोक की अगर आईपेल रिकोर्ड की बात करें तो उन्होंने आईपेल 2017 में डेब्यू किया उसके बाद से वक्यवल 45 मुकाबले ही खेल पाए कई बार फ्रेंचाइजी ने उन्हें महेंगे दाम पर खरीदा लेकिन अक्सर उनका अंदर बार होने का सिलसरा जाली रहा स्टोक ने आईपेल में 45 मैचों में 935 रन बनाए इस लीग में उनके नाम 2 सतक भी सामिल है और उनका ओसा 24 और स्ट्राइक रेट 133 करा है वहां आईपेल में कुल 28 विकेट ले चुके हैं स्टोक्स 2021 तक राजिस्थान रोयल्स का हिस्सा थे और 2022 में वहां किसी भी टीम का हिस्सा नहीं थे उसके बाद 2023 में उनकी एंट्री चन्ने सुपर किंग्स के लिए होती है लेकिन वह केवल दो ही मेच खेल पाए